हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी बिहार एसएससी बिहार दरोगा अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए Gatnachakr की सीरीज चलाई जा रही है, जिसके अंतर्गत हम लोग समान भूगोल के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन न छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं geography के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है दर्रे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में हर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन आता है, इसलिए ध्यान रखेंगे। तो पहले हम लोग नोट्स के माध्यम से देखते हैं। किसी पर्वत अथवा पहाड़ी के स्थित निचला भाग जिससे होकर स्थल मार्ग गुजरता है उसे दर्रा कहा जाता है। दर्रा पर्वत श्रेणी पर्वत के द्रोणी से होकर गुजरता है। भारत के हिमालय क्षेत्र एवं पश्चिमी घाट में अनेक दर्रे मिलते हैं जिनसे होकर सड़क एवं रेल मार्ग गुजरता है। जम्मू कश्मीर के लद्दाख क्षेत्र में स्थित काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा छप्पन सौ चौवन मीटर है। बुर्जिल दर्रा श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है। जोजिला जास्कर श्रेणी में स्थित है जिसे श्रीनगर लेह मार्ग गुजरता है। पीर पंजाल दर्रे से कुलगांव से कोटी जाने का मार्ग गुजरता है। बनिहाल दर्रे से जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग गुजरता है। जवाहर जवाहर सुरंग बनिहाल बनिहाल दर्रे में स्थित है। शिपकिला शिमला हिमाचल प्रदेश से तिब्बत को जोड़ता है। वालालाचा दर्रे मंडी से ले जाने की मार्ग से गुजरता है। थांगला दर्रा उत्तराखंड उत्तराखंड के कुमाऊं श्रेणी में स्थित है। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, माना दर्रा हिमालय क्षेत्र में भारत और तिब्बत के बीच स्थित है जिसे चितबेतिया ला डोगरा ला कहा जाता है। यह उत्तराखंड राज्य में नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व में जास्कर पर्वत श्रेणी के पूर्वी छोर तक फैला हुआ है। इसी दर्रे में देवताल झील है जहां अलकनंदा की सहायिका नदी सरस्वती का उद्गम होता है। लिपुलेख दर्रा भारत चीन सीमा पर उत्तराखंड राज्य में स्थित है। थांगला माना नीति एवं लिपुलेख दर्रा मानसरोवर झील कैलाश घाटी का मार्ग गुजरता है। सिक्किम स्थित नाथुला हिमाचल हिमालय क्षेत्र में समुद्र तल से पैंतालीस सौ आठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। भारतीय क्षेत्र में सिक्किम की राजधानी गंगटोक बावन किलोमीटर पूर्व से स्थित नाथुला चीनी क्षेत्र में तिब्बत पठार की चुंबी घाटी में खुलता है। नेक्स्ट देखते हैं, नाथुला भारत एवं चीन के बीच तीसरा सीमा व्यापार पॉइंट है। अन्य दो व्यापार पॉइंट उत्तराखंड में लिपुलेख तथा हिमाचल प्रदेश में शिपकिला है। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के दौरान बंद किए गए नाथुला को भारत और चीन के मध्य व्यापार के विस्तार से उद्देश्य से 6 जुलाई 2006 को पुनः खोला गया है। नेक्स्ट है, सिक्किम में स्थित जेलप जेलेपलाम पूर्वी सिक्किम जिले को लहासा तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट है, बामला दर्रा अरुणाचल प्रदेश कामेंग जिला में ल्हासा तिब्बत को जोड़ता है। यांग याप दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। इस दर्रे के पास ही ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। यहाँ से चीन के लिए मार्ग जाता है। दीपू और पांगसांग दर्रा अरुणाचल प्रदेश भारत म्यांमार में सीमा पर स्थित है। मणिपुर में स्थित तुजू दर्रा इम्फाल से तामू व म्यांमार जाने के मार्ग से गुजरता है। नेक्स्ट है पश्चिमी घाट ताप्ती के मुहाने से लेकर कन्याकुमारी अंतरीप एक सोलह सौ किलोमीटर की लंबाई में विस्तृत है। पश्चिमी घाट कुछ प्रमुख दर्रे पाए जाते हैं। नेक्स्ट है महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट में स्थित थालघाट दर्रे आठ पाँच सौ अट्ठासी मीटर से मुंबई, नागपुर, कोलकाता रेल मार्ग और सड़क मार्ग गुजरते हैं। नेक्स्ट है भोरघाट दर्रा दो सौ उनतीस मीटर महाराष्ट्र में स्थित है। यहाँ से मुंबई, पुणे, बेलगांव, चेन्नई रेल मार्ग एवं सड़क मार्ग गुजरता है। पालघाट दर्रा 300 मीटर नीलगिरी से अन्नामलाई श्रेणियों में स्थित है। केरल में स्थित इस दर्रे से कालीकट, चित्तूर, कोयम्बटूर, इडोर के रेल एवं सड़क मार्ग गुजरते हैं। भारत के कुछ अन्य प्रमुख दर्रों में चांगला जम्मू कश्मीर में, बुमला अरुणाचल प्रदेश में, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में एवं नीति दर्रा उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट है मुलिंगला गंगोत्री के उत्तर में स्थित मौसमी दर्रा है जो उत्तराखंड में तिब्बत को जोड़ता है। शीतकाल में यह बर्फ से ढका रहता है, आवागमन संभव नहीं होता है। अब इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर होगा सेला उत्तराखंड में स्थित नहीं है। चांगला जम्मू कश्मीर में, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, बोमडिला अरुणाचल प्रदेश और सेला अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है पालघाट निम्नलिखित में से किसके मध्य स्थित है? तो इसका आंसर होगा नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है निम्नलिखित युग्मों में से किसका सुमेल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा भोरघाट हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर है लिपुलेख उत्तर प्रदेश, ये सुमेलित नहीं है, यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है निम्नलिखित युग्मों में से सत कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा नाथुला मेघालय, ये गलत है, जबकि नाथुला सिक्किम में है। नेक्स्ट है निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर ले जाने का रास्ता है? तो इसका आंसर हो जाएगा जोजिला। जोजिला श्री दर्रा श्रीनगर ले को लेह से जोड़ता है, बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है, जबकि शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से संबंध करता है। नेक्स्ट है नाथुला किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा यह सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन युग संयुग्म सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा नाथुला अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट है वर्ष 2006 के लगभग मध्य में निम्नलिखित हिमालय दर्रों में से कौन सा एक भारत और चीन के बीच व्यापार बढ़ाने के लिए पुनः खोला गया? तो इसका आंसर हो जाएगा नाथुला। नेक्स्ट हम लोग को देखना है, सुमेलित करना है तो बनिहाल हो जाएगा जम्मू कश्मीर, नाथुला सिक्किम, नीति उत्तराखंड, शिपकिला हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है, सुमेलित करना है पर्वतीय दर्रा और राज्य तो बुमला अरुणाचल प्रदेश, जेलेपला सिक्किम, मुलिंगला उत्तराखंड, शिपकिला हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट को सुमेलित करना है तो माना उत्तराखंड, नाथुला सिक्किम, जोजिला जम्मू कश्मीर, शिपकिला हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है तो शिपकिला जम्मू कश्मीर में नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दर्रों में से कौन उत्तराखंड में अवस्थित है तो इसका आंसर हो जाएगा लिपुलेख। नेक्स्ट है, लिपुलेख दर्रा है तो इसका आंसर है उत्तरांचल। नेक्स्ट है, सुमेलित करना है नाथुला सिक्किम, लिपुलेख उत्तराखंड, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। नेक्स्ट है, रोहतांग दर्रा अवस्थित है तो इसका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है। नेक्स्ट है, माना दर्रा स्थित है तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। नेक्स्ट है, किंगी विंग नीति माना क्या है तो हो जाएगा दर्रे हैं। किंगी विंगी नीति माना दर्रे हैं। नीति दर्रा भारत के उत्तराखंड राज्य को तिब्बत से जोड़ने वाला हिमालय का एक प्रमुख दर्रा है। माना या माना दर्रा हिमालय क्षेत्र में भारत और तिब्बत के बीच स्थित है, जिसे चीरी बीतिया या डुंगरू लाग भी कहा जाता है। इसी दर्रे में देवताल झील है, जहाँ से अलकनंदा और सहायिका नदी सरस्वती का उद्गम होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पर्वतीय दर्रों का सही पश्चिम से पूर्व क्रम बताइए तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि पहला शिपकिला, फिर लिपुलेख, क्या नाथुला, फिर क्या बोमडीला हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं हिम रेखा एवं हिमनद। इससे रिलेटेड पहले नोट्स देखते हैं। हिम की निचली सीमा को हिम रेखा कहते हैं। अक्षांशों उच्चावच वर्षण की मात्रा, ढाल एवं स्थानीय स्थलाकृति में भिन्नताओं के कारण हिमालय के अलग अलग हिस्सों में हिम रेखा अलग अलग है, परंतु औसत हिमरेखा की ऊंचाइयाँ उत्तरी भाग पर पचपन सौ से छः हज़ार मीटर और महान हिमालय के दक्षिण भाग पर पैंतालीस सौ से छः हज़ार मीटर पाई जाती है। इसी प्रकार पश्चिमी हिमालय और औसत हिमरेखा अंठावन सौ मीटर है तथा पूर्वी हिमालय में तैंतालीस सौ मीटर पाई जाती है। काराकोरम जम्मू कश्मीर अरुणाचल प्रदेश के मध्य हिमालय का लगभग चालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र हिमनदों बर्फीलों क्षेत्र से ढका है। नेक्स्ट है, हिमालय के प्रमुख हिमनद महान हिमालय और बड़ा हिमालय के पर्वतों में विद्यमान है। नेक्स्ट है, काराकोरम लद्दाख और जास्कर श्रेणियों में हिमनद पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, लघु हिमालय के हिमानी छोटे होते हैं, जबकि पीर पंजाल और धौलाधर श्रेणियों में बड़े हिमनदों के अवशेष मिलते हैं। नेक्स्ट है, पीर पंजाल का सबसे बड़ा हिमनद सोना पानी है, जो लाहौल और स्पीति प्रदेश की चंदा घाटी में स्थित है, चंद्रा घाटी।
नेक्स्ट है काराकोरम और महान हिमालय में बड़े आकारों में हिमनद विद्यमान है। इसमें सियाचिन छिहत्तर दशमलव चौंसठ किलोमीटर, हिस्पारा इकसठ किलोमीटर, बियाफो साठ किलोमीटर, बाल्टोरो अंठावन किलोमीटर, ससाइनी सत्रह दशमलव पचासी किलोमीटर प्रमुख है। चौराबाड़ी ग्लेशियर उत्तराखंड में रुद्रप्रयाग जिले में केदारनाथ मंदिर में उत्तर में अवस्थित है। इस ग्लेशियर के दक्षिणी ढलान को की दूरी मंदिर से चार किलोमीटर उत्तर में है। नेक्स्ट है, ग्लेशियर से पिघलने के कारण एक झील का निर्माण हो गया है, जिसे गांधी सरोवर के नाम से जाना जाता है। मिलाम हिमनद उत्तराखंड के कुमाऊं प्रक्षेत्र में अवस्थित मुख्य हिमनद है। इसी हिमनद से शारदा नदी काली गंगा का उद्गम होता है। नोट देखते हैं, ग्लेशियर सियाचिन बड़ा और ससाइनी। उत्तर लोक लोक सेवा आयोग के अनुसार सियाचिन स्रोत भारत का भूगोल लोक प्रोफेसर रामचंद्र तिवारी। इलाहाबाद के उच्च न्यायालय के अनुसार ससाइनी मतलब सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन है, सियाचिन या ससाइनी, उसी का स्रोत बताया जा रहा है। ग्लेशियर की माप हेतु पुस्तकों का कितना उत्तम स्रोत माना जा सकता है, जबकि इसकी लंबाई क्षेत्रफल के लिए वास्तविक सर्वेक्षण आधारित उप, स्रोत उपलब्ध है। ऐसे स्रोत है records of the geological survey of India volume 63 और world glacier inventory. Records and geological geographical survey of India के अनुसार सियाचिन लंबाई 45 मील है, सियाचिनी लंबाई 11 मील है। ये तो मानने के पर है, आप देख सकते हैं। भारत के प्रमुख हिमनद है हिमानी का नाम सियाचिन काराकोरम में स्थित है, लंबाई छिहत्तर दशमलव चौंसठ है। बियाफो काराकोरम में स्थित है, साठ किलोमीटर लंबाई है। हिस्पारा काराकोरम में है, इकसठ किलोमीटर। बाल्टोरो काराकोरम में स्थित है, अंठावन किलोमीटर। चोमो चोंगोलुंगमा काराकोरम में है तो ये पचास किलोमीटर। खौरदो जीन काराकोरम में स्थित है, इकतालीस किलोमीटर। रीमो कश्मीर में स्थित है, चालीस किलोमीटर। बुमना मंदिर कश्मीर में स्थित है, सत्ताईस किलोमीटर। गंगोत्री उत्तराखंड में स्थित है, छब्बीस किलोमीटर। जम्मू सिक्किम और नेपाल में अवस्थित है, पच्चीस किलोमीटर। सियासनी काराकोरम सत्तर सत्रह दशमलव पचासी है। रूपल कश्मीर में है, सोलह किलोमीटर। दियामीर कश्मीर ग्यारह किलोमीटर अवस्थित है। अब इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। पहला है, हिमालय की, हिमालय में हिम रेखा निम्न में से बीच होती है, तो इसका आंसर होगा तैतालीस सौ से छः हजार मीटर पूर्व में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है, तो इसका आंसर होगा सियाचिन। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा गंगोत्री। नेक्स्ट है, कौन निम्न में से कौन सा विशाल हिमनद है? तो इसका आंसर हो जाएगा सियाचिन हो जाएगा। नेक्स्ट है चौराबाड़ी ग्लेशियर स्थित है तो इसका आंसर हो जाएगा केदारनाथ मंदिर के उत्तर में। नेक्स्ट है हिमालय के हिमनदों में पिघलने की गति है तो ये हो जाएगा सबसे अधिक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित हिमनदों में से कौन उत्तराखंड में कुमाऊं प्रक्षेत्र में अवस्थित है तो हो जाएगा मिलाम। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को एक दो बार अच्छे से सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.